यीशु की जय। आज हम वचन सुनेंगे यूहन्ना 10 अध्याय 22 से 42 तक।
यरूशलेम में स्थापन पर्व हुआ और जाड़े की ऋतु थी और यीशु मंदिर में सुलेमान के ओसारे में टहल रहा था। तब यहूदियों ने उसे आ घेरा और पूछा, तू हमारे मन को कब तक दुविधा में रखेगा? यदि तू मसीह है तो हमसे साफ कह दे। यीशु ने उन्हें उत्तर दिया कि मैंने तुमसे कह दिया और तुम प्रतीति करते ही नहीं। जो काम मैं अपने पिता के नाम से करता हूँ वे ही मेरे गवाह हैं, परंतु तुम इसलिए प्रतीति नहीं करते कि मेरी भेड़ों में से नहीं हो। मेरी भेड़ें मेरा शब्द सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूँ और वे मेरे पीछे पीछे चलती हैं, और मैं उन्हें अनंत जीवन देता हूँ और वे कभी नाश न होंगी और कोई उन्हें मेरे हाथ से छीन न लेगा। मेरा पिता जिसने उन्हें मुझको दिया है सबसे बड़ा है, और कोई उन्हें पिता के हाथ से छीन नहीं सकता। मैं और पिता एक हैं। यहूदियों ने उसे पत्थरवाह करने को फिर पत्थर उठाए। इस पर यीशु ने उनसे कहा कि मैंने तुम्हें अपने पिता की ओर से बहुत से भले काम दिखाए हैं, उनमें से किस काम के लिए तुम मुझे पत्थरवाह करते हो? यहूदियों ने उसको उत्तर दिया कि भले काम के लिए हम तुझे पत्थरवाह नहीं करते, परंतु परमेश्वर की निंदा के कारण और इसलिए कि तू मनुष्य होकर अपने आप को परमेश्वर बनाता है। यीशु ने उन्हें उत्तर दिया, क्या तुम्हारी व्यवस्था में नहीं लिखा है कि मैंने कहा तुम ईश्वर हो? यदि उसने उन्हें ईश्वर कहा जिनके पास परमेश्वर का वचन पहुंचा और पवित्र शास्त्र की बात लोप नहीं हो सकती, तो जिसे पिता ने पवित्र ठहराकर जगत में भेजा है, तुम उससे कहते हो कि तू निंदा करता है, इसलिए कि मैंने कहा मैं परमेश्वर का पुत्र हूं। यदि मैं अपने पिता के काम नहीं करता तो मेरी प्रतीति न करो, परंतु यदि मैं करता हूं तो चाहे मेरी प्रतीति न भी करो, परंतु उन कामों की तो प्रतीति करो, ताकि तुम जानो और समझो कि पिता मुझ में है और मैं पिता में हूं। तब उन्होंने फिर उसे पकड़ने का प्रयत्न किया, परंतु वह उनके हाथ से निकल गया। फिर वह यरदन के पार उस स्थान पर चला गया जहां यूहन्ना पहले बपतिस्मा दिया करता था, और वहीं रहा। और बहुतेरे उसके पास आकर कहते थे कि यूहन्ना ने तो कोई चिन्ह नहीं दिखाया, परंतु जो कुछ यूहन्ना ने इसके विषय में कहा था वह सब सच था, और वहां बहुतेरों ने उस पर विश्वास किया।
यहाँ हम देख रहे हैं, मेरे भेड़ें मेरा शब्द सुनती है, मैं उन्हें जानता हूँ।
और वह मेरे पीछे पीछे चलती है, और मैं उन्हें अनंत जीवन देता हूँ। वह कभी नष्ट न होगी और कोई उन्हें मेरे हाथ से छीन न लेगा। मेरा पिता जिसने उन्हें मुझको दिया है वो सबसे बड़ा है और कोई उन्हें पिता के हाथ से छीन नहीं सकता। मैं और पिता एक है। कितना अच्छा चरवाहा हमारा यीशु है। आज हम सब उनके बेड़े हैं। हम उनके वचन को, उनको हम जानना चाहिए, विश्वास करना चाहिए। दिमाग रीति से नहीं है, हम ऐसे ही पूरे मन से हम आत्मा में हमारा स्वर्गीय पिता से, पिता के ओर से आया हुआ यीशु मसीह हमारे लिए वो इंसान बन के आया है। हाँ, वो भी परमेश्वर था, हमारे लिए इंसान बन के आया है हमें छुड़ाने के लिए। ऐसा हम विश्वास करने से हम उनको जान, वो हम जान लेते हैं हमारा यीशु सच्चा चरवाहा है। हम विश्वास करना चाहिए, उनको शब्दों को हमको सुनना चाहिए। यीशु का शब्दों को सुन के हम पीछे, उनका पीछे हम चलते रहेंगे। कितना भी रास्ता टेढ़े मेढ़े, दुनिया कितना भी बिगड़ा हुआ अवस्था में क्यों ना हो, लेकिन हमारा चरवाहा यीशु मसीह होने के कारण हम क्या करते हैं, जहाँ सही जगह में हमें वो पहुंचा देता है। कभी भी हमें ऐसे मार्ग में नहीं है, सीधा मार्ग में, सच्चाई मार्ग में हमारा चरवाहा हमें ले चलता है। हमें उनका आनंद वो भी हमें जानता है। एक एक भेड़ों के बारे में वो हमारा चरवाहा यीशु जानता है। देखिए, भेड़ों को भी हम देख सकते हैं, कहीं भी अपने चरवाहा रहेगा उनके आवाज को अच्छी तरह से वो जानता है। इसलिए कोई दूसरे कोई आके उनको बुलाएगा तो उनके पीछे वो नहीं जाता है। उनको पता है ये हमारा चरवाहा नहीं है। आज हम भी ये दुनिया में हम रहते हैं, हमारा यीशु मसीह हमारा अच्छा चरवाहा है। उनका वचनों को, उनका आवाज को, उनको सुनते हुए हम उनका पीछे हम चलते रहेंगे। हमें हरे हरे हरा हरा चराइयों में हमें चराएगा। यीशु मसीह अच्छा चरवाहा है, वो हमें भी वो जानता है। एक एक भेड़ों के बारे में वो जानता है, छोटे से लेके बड़े तक एक एक भेड़ों को हृदय के बारे में उसका क्या जरूरत है, सब जानने वाला, समझने वाला चरवाहा है। भेड़ भी उसको जानता है, वो भी चरवाहा भी भेड़ों को जानता है। कितना अच्छा रिश्ता है। ये रिश्ता में हम बने रहना है। ये रिश्ता को छोड़कर हमें कभी भी रास्ता नहीं भटकना है। दुनिया के आवाज सुनकर, हम शैतान के आवाज सुनकर ये चरवाहा का पीछा करना छोड़कर हम दुष्टों के हाथ में नहीं फंसने नहीं देता है। हमारा चरवाहा यीशु मसीह उनके हाथों में हम है, इसलिए हम नष्ट नहीं होंगे। पिता के हाथ से भी उसको कोई छीन नहीं सकता है, यीशु के हाथों से भी कोई भी हमें छीन नहीं सकता है। इतना हमारे लिए सुरक्षित है। हम अच्छा अच्छा चरवाहा का पीछे हम आया है, स्वर्गीय का सुरक्षा हमारे लिए है, हमारे लिए लहू का वाचा बांधा है। इसलिए कोई भी आके यीशु के हाथों से, पिता के हाथों से हमें छीन के लेके नहीं जा सकता है। हम नष्ट नहीं होंगे। हमको यीशु हमारा चरवाहा है, उसके आवाज को हम सुनते, उनको उसको विश्वास करते हुए उसको पीछे चलते रहना चाहिए। हमको कभी भी हमारा जीवन में दुख नहीं होना चाहिए, चिंता नहीं करना चाहिए। सारे जरूरत को पूरा करने वाला हमारा चरवाहा है। वो आधा अधूरा में हमें नहीं छोड़ेगा। कभी भी देखिए, वो जहाँ हमें पहुंचाना है, जहाँ हमें लेके जाना है, वहाँ हमें ले जाएगा। कहाँ हरियाली है, कहाँ वह सुखदाई जल है, वहाँ ही चरवाहा अपना भेड़ों को लेके जाता है। हमारा चरवाहा यीशु मसीह वो स्वर्गीय के ओर से हमें ले चलता है। ये पृथ्वी में भी हमारे लिए हर एक दिन वो हमारे साथ रहता है, हमारा आगे आगे जाता है। वो प्रेमी चरवाहा है, इसलिए हमें वो जबरदस्त नहीं करता है। वो प्रेमी शब्दों से हमें बात करता है। वो प्रेम को हम सुनते रहना चाहिए, उसके बात मानना चाहिए। हम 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 भी उसका प्रेम का सामर्थ्य से तृप्त हो जाएँगे। आज हमारे लिए एक अच्छा झुंड, अच्छा कलीसिया में हमारा चरवाहा में रखा है। हमारे लिए एक अच्छा पास्टर दिया है, वो भी चरवाहा का समान हमें वो चराता है। हम भी उनके बात सुन के, हम भी वचन के अनुसार हम भी उनका चल, उनका आवाज को हम सुनना चाहिए। जैसा हमारे लिए अच्छा झुंड भाई बहन हमें दिया है, ये झुंड के अंदर रहना हमारे लिए एक सुरक्षा है। ये झुंड से हम बाहर नहीं जाना चाहिए। यीशु हमारे लिए इसलिए अच्छा झुंडों को हमें दिया है। स्वर्ग का यात्रा में हम चलते हैं, इसलिए हम इधर उधर नहीं भटकना है। हम वचन सुनते रहेंगे, हम उनका पीछे चलते रहेंगे ना, हमारा दिशा नहीं बदलती है, हमारा रास्ता नहीं भटकता है। हम धर्मी के मार्ग में यीशु हमें ले चलता है। हमारा मार्ग धर्मी का मार्ग है। हमारा मार्ग में अंधेरा नहीं है, हम ठोकर नहीं खाएँगे। यीशु हमारे लिए अच्छा चरवाहा है। पिता पिता के हाथों से हमें कोई भी छीन नहीं सकता है। पिता यीशु दोनों एक है। हमको भी उनके साथ मेल मिलाप करा दिया है। कितना अच्छा संगति में हमें वो जोड़ दिया है। यीशु के द्वारा हमारे लिए मिला हुआ स्वर्ग का रिश्ता को हम संभाल के रखना है। हम उसको हमेशा हमारे अनंत जीवन परमेश्वर के ओर से मिला है, एक वरदान है, हमको वो संभालना है। फिर हम देख सकते हैं यीशु का वचन को, उनका जीवन को हम पाए हैं। हम भी यहाँ ईश्वर के समान है, यीशु के समान हम यहाँ ये पृथ्वी में हम रहते हैं। इसलिए कोई भी दुष्ट आत्मा का कार्य क्यों ना हो, बीमारी, सारे शैतान का कार्य सब हमारा पाँव का नीचे है। हम सब यीशु का जीवन को, यीशु का वचन को हमारे हृदय के अंदर हम पाया है। हम अभी यीशु का जीवन हमारे अंदर है। सारे चीजों के ऊपर हम जय पाएँगे। सारे वस्तुएँ, दुनिया के सारे बात हमारा पाँव का नीचे है। इसलिए हम किसी भी चीजों के लिए हम चिंता करके हम खालीपन को महसूस नहीं करना चाहिए। हमारे अंदर यीशु का वचन है, यीशु का जीवन है, स्वर्गीय आशीष हमारे अंदर है। हम अकेला नहीं है। हमारे लिए एक अच्छा झुंड परमेश्वर ने दिया है, अच्छा चरवाहा यीशु है। वो कभी भी हमें ऐसे ही गंदा पानी में हमें ले लेके नहीं जाएगा। हमें सुखदाई झरने के पास वो ले चलता है। वो जीवन पानी से हमें तृप्त करता है, जीवन की रोटी से हमें तृप्त करता है। इतना अच्छा चरवाहा हमें मिला है। वो चरवाहा का पीछे हम चलते रहने से हम नष्ट नहीं होंगे, ये हम विश्वास करना चाहिए। दुनिया में हम कुछ भी छोड़ के हम यीशु का पीछे आया है तो हम सब सौ गुना हम वापस पाएँगे। ये यीशु हमारे लिए अच्छा चरवाहा है, उनका जीवन हमें दिया है, वो हमारे लिए वो सुरक्षा करता है। उनके पवित्र लघु से आज हमें बाड़ा बांधकर उसका उस एक एक भेड़ों को वो संभालता है, एक एक कलीसिया को वो संभालता है। आज हमारे लिए कितना अच्छा चरवाहा है। ये चरवाहा को ऊपर अपना बोझ को हम डालते हुए हम उनके पीछे पीछे हम खुशी खुशी के साथ स्तुति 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 गीत गाते हुए हम आनंद के साथ हमारा चरवाहा का पीछे हम चलते रहने से हमको आनंद आनंद ही होगा। कभी भी हमारे लिए दुख नहीं है, चिंता करने का जरूरत नहीं है। सब हमारा चरवाहा देख लेगा। यीशु हमारे साथ है, यीशु हमारे अंदर है। आमीन।
हम वचन सुनेंगे भजन संहिता 63।
भजन संहिता अध्याय तिरसठ। भजन संहिता अध्याय तिरसठ। हे परमेश्वर, तू मेरा परमेश्वर है, मैं तुझे यत्न से ढूंढूँगा। सूखी और निर्जल ऊसर भूमि पर मेरा मन तेरा प्यासा है, मेरा शरीर तेरा अति अभिलाषी है। इस प्रकार से मैंने पवित्र स्थान में तुझ पर दृष्टि की कि तेरी सामर्थ्य और महिमा को देखूँ, क्योंकि तेरी करुणा जीवन से भी उत्तम है। मैं तेरी प्रशंसा करूँगा। इसी प्रकार मैं जीवन भर तुझे धन्य कहता रहूँगा और तेरा नाम लेकर अपने हाथ उठाऊँगा। मेरा जीव मानो चर्बी और चिकने भोजन से तृप्त होगा और मैं जय जयकार करके तेरी स्तुति करूँगा। जब मैं बिछोने पर पड़ा तेरा स्मरण करूँगा, तब रात के एक एक पहर में तुझ पर ध्यान करूँगा, क्योंकि तू मेरा सहायक है। इसलिए मैं तेरे पंखों की छाया में जय जयकार करूँगा। मेरा मन तेरे पीछे पीछे लगा चलता है और मुझे तू तू अपने दाहिने हाथ से थामे रहता है। परंतु जो मेरे प्राण की खोजी है, वे पृथ्वी के नीचे के स्थानों में जा पड़ेंगे। वे तलवार से मारे जाएँगे और गिदड़ों का आहार हो जाएँगे। परंतु राजा परमेश्वर के कारण आनंदित होगा। जो कोई परमेश्वर की शपथ खाए, वह बड़ाई करने पाएगा, परंतु झूठ बोलने वालों का मुँह बंद किया जाएगा।
यहाँ हम देख सकते हैं दाऊद कितना अपना परमेश्वर के लिए उसका मन एक प्यासा है, उस सूखे भूमि के समान वो कितना प्यासा के साथ रहता है। परमेश्वर को रिश्ता के लिए, उसका महिमा को, उसका सामर्थ्य को देखने के लिए कितना वो प्यासा के साथ है। बाइबल में हम वचन देख सकते हैं, जो प्यासा है वो तृप्त हो जाएगा। देखिए आज हम नया नियम भाई बहन हमारा हर एक के लिए यीशु हमारे अंदर है। कितना अच्छा शुभ संदेश है। आज महिमा का आशा हमारे अंदर है। हमारा शरीर पवित्र आत्मा निवास करने का स्थान बन गया है। अभी हम पवित्र मंदिर है। अभी हमारे अंदर महिमा भरा हुआ है। अभी हमारे अंदर स्वर्गीय सामर्थ भरा है। अभी हम हमारे हृदय के अंदर से जीवन जल की नदियाँ बहती है। आज इसको हम विश्वास करना चाहिए। केवल विश्वास करने से नहीं है, उसको हर एक दिन अपने जीवन में हम अनुभव करना चाहिए। जीवन से उत्तम अनुग्रह हमारा जीवन में मिला है। वो अनुग्रह के द्वारा मिलने वाला सारे आशीष को हर एक दिन हम अनुभव करते रहना चाहिए। जीवन भर हमारे लिए हमारा पीछे आने वाला अनुग्रह हमारा पूरा चारे और वो घेर रखा है, वो अनुग्रह के लिए हम धन्यवाद बोलते हुए उसका पंखों को नीचे मिलने वाला सुरक्षित को यहोवा का पंख हमारे ऊपर है, वो उसके ओर से मिलने वाला सुरक्षा को हम हर एक दिन अपने जीवन में हम अनुभव करना चाहिए। उसका रिश्ता में हम बने रहना चाहिए। यीशु मसीह के साथ जो भी रिश्ता है उसको उपस्थित है, उसको हम अनुभव करते रहने से हमको एक सामर्थ्य मिलती है। सारे संकट के ऊपर, सारे परिस्थितियों के ऊपर हम जय पाएंगे। आज हम स्तुति करना चाहिए। स्तुति गीत गाने से, जैसा दाऊद कहता है, मैं स्तुति करने से मेरा हृदय पूरा जैसा चर्बी और चिकने भोजन खाने का तृप्त हो जाता हूँ। कितने सामर्थ्य वो पाता है। आज हम भी हमारे हृदय के अंदर वो पवित्र आत्मा का नदी है। हम वो सामर्थ्य को स्तुति गीत गाते हुए, स्तुति आराधना करते हुए वो सामर्थ्य को हमारा जीवन में भी हम अनुभव करना चाहिए। छुटकारा का वो सामर्थ्य हमारे अंदर है। हम बंधन में पड़े नहीं रहना चाहिए। हम तृप्त होना है, हम आनंदित होना चाहिए, हम मगन होना चाहिए। यीशु हमारे साथ है। इतना बड़ी महिमा हमारे लिए मिला है, उसको हर एक समय हम अनुभव करना चाहिए। जैसा दाऊद कह रहा है, रात में और एक एक बार में उठ के भी मैं उसको ध्यान करता हूँ करके, इतना उसका रिश्ता में, परमेश्वर का रिश्ता में कितना एक प्यासा है। आज हमको भी हमारा यीशु मसीह का रिश्ता को हम हर समय हम अनुभव करने के लिए आज हमको सीखना है। उसका रिश्ता के द्वारा हमारे लिए आनंद मिलती है, सुरक्षित मिलती है, हमारे लिए सामर्थ्य मिलती है। हम कहीं भी हम जाने का ज्ञान मिलती है, कहीं भी कोई भी परिस्थिति के ऊपर हम जय पाने का ज्ञान हमारे लिए मिलती है। इस रिश्ता को अपने जीवन में भी हम अनुभव करना चाहिए, हम आनंदित रहना चाहिए। जीवन से उत्तम अनु उत्तम अनुग्रह हम पाया है, वो अनुग्रह को हम हमारे जीवन में हर एक समय अनुभव करेंगे। आइए हम प्रार्थना करेंगे। हे स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद करते प्रभु, आज का वचन के द्वारा हमसे आप बात किया है, आप हमें छुटकारा दिया है प्रभु। हर एक का हृदय में प्रभु ये वचन प्रभु कार्य करें प्रभु, आपका रिश्ता में बने रहें प्रभु। आज महिमा का आशा आप हमारे अंदर है, महिमा से भरा हुआ है प्रभु। जैसा नया नियम में पौल पौलुस सीला ने कैसे वो लोग अनुभव किया, सारे बंधन से छुटकारा पाया, वैसे हम भी प्रभु छुटकारा पाकर प्रभु हर एक दिन प्रभु आपको महिमा करना है प्रभु। यीशु आप हमारे साथ है, आप हमारे, आपका अनुग्रह हमारे अंदर है। यीशु मसीह के नाम से मांगते पिता, आमीन।